Welcome Joy of origami में भावनगर से मैं मेहुल कुमार आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बहुत सुंदर एक Dragon बनाएंगे। ये स्वर्ण Dragon है। चलिए आप मेरे साथ एक स्क्वायर पेपर लेकर तैयार हो जाइए और हम बहुत सुंदर एक Dragon बनाएंगे। अरे वाह, चलिए ये स्क्वायर पेपर को मैं ऐसे फोल्ड कर देता हूँ। ये हाफ है, उसको मैं यहाँ पे क्रीज कर देता हूँ। इसको खोल दीजिए। अब नीचे वाला हाफ है उसको पकड़ के ऊपर लगा दीजिए और फोल्ड करके वापस खोलिए। चलिए अब मैं पेपर को पलट देता हूँ। आमने सामने ये रहे दोनों कोनों है, उसको मैं मिला करके अच्छे से प्रेस कर देता हूँ। चलिए इसको वापस खोले। अब नीचे वाला कोना ऊपर वाले कोने से दोस्ती करा देते हैं। चलिए इसको प्रेस कर दे और वापस खोले। बहुत बढ़िया, अच्छे से क्रीज करते रहिए। अब ये जो पेपर है उसको मैं पलट देता हूँ। चलिए अब यहाँ पे बीच में मैंने छुआ, अब ये कोना है यहाँ पे मैं और तीन कोनों को मिला देता हूँ। यहाँ पे ऐसे प्रेस कर दे, ये बर्ड बेस हो गया। अरे वाह, चलिए अच्छे से प्रेस करने के बाद ये स्केल रखा है और ये ट्रायंगल फोल्ड करें। चलिए इसकी सिमेट्री बनाएं, राइट हैंड साइड से इसको पकड़े और ये ट्रायंगल और बन गया। चलिए टॉय को पलट दे और पीछे भी यही चीज़ हम दोहराएंगे। स्केल रखें और ट्रायंगल बनाएं, इसकी सिमेट्री हम बनाएंगे ट्रायंगल की। इसको पकड़े और फोल्ड करें। बहुत बढ़िया, अच्छे से फोल्ड बनाते रहिए बस। चलिए ये नीचे वाला ट्रायंगल एक बार मैं थोड़ा सा ऊपर करके वापस ले रहा हूँ। अब हमें इसको खोलना है, ठीक है। तो चलो इसको थोड़ा हल्का फुल्का बना दे। चलिए अब ये मैंने पकड़ा और इसको बाहर वाले लाइन को अंदर लगा दिया और ऊपर का हिस्सा बंद कर देंगे, ठीक है। चलिए यही चीज़ हम दूसरी तरफ दोहराते हैं। ये पकड़ा, अंदर डाला और ये अच्छे से प्रेस करें। चलिए इसको भी बंद कर देते हैं। बहुत सुंदर। चलिए दूसरी तरफ हम ये चीज़ करेंगे। ये खोला, हल्का बनाया पेपर को और ये थोड़ा सा हल्का बना दे हैं। इसको खोलते हैं, ये बाहर वाला लाइन अंदर लगाइए, प्रेस करें, ऊपर से इसको दबाव करें। अरे वाह, चलिए अब लास्ट वाला त्रिभुज, इसको पकड़े, अंदर ले जाइए और अच्छे से प्रेस कर दीजिए। बहुत बढ़िया काम होगा, वेरी गुड। चलिए अब ये जो है इसको मैं ऐसे ट्रायंगल एक बार फोल्ड करके वापस खोला। अब ये कोना मैं यहाँ पे लगा देता हूँ, ठीक है। प्रेस करने के बाद खोल दीजिए। चलिए पूरा पेपर मैं ऐसे खोल रहा हूँ, देखिए चारों भुजाएं जैसे खुलती है। चलिए अब ये ब्लू लाइन है उसको मैंने माउंटेन फोल्ड बनाना है, तो मैं इसको ऐसे प्रेस कर रहा हूँ, देखिए ऐसे, ठीक है।
चारों लाइंस। अरे वाह, अब मुझे ये दोनों आमने सामने से पकड़ करके अंदर की ओर ये दबाना है ऐसे, तो ये हो गया। चलिए अब एक त्रिभुज में ऊपर लगा देता हूँ। अब नीचे वाला त्रिभुज दिखता है, इसको भी मैं ऊपर लगा दिया। ये रोम्बस शेप दिखता है आपको, बहुत सुंदर। चलिए अब यहाँ पे मैं स्केल रखता हूँ और ये लाइन मैं यहाँ पे लगा देता हूँ, ठीक है। क्रीज करें, खोलें। अभी नीचे वाला लाइन लगा दिया स्केल से, प्रेस किया और खोल दिया। इसको चोटी बना देते हैं। अरे वाह, चलो अच्छे से प्रेस कर दें। चलिए पीछे की साइड पेपर पे हम ये चीज दोहराएंगे। इसको पकड़ो, नीचे लाओ, स्केल से लगाओ, फिर नीचे वाली लाइन लाओ, उसको भी स्केल से लगाओ और अच्छे से क्रीज होने के बाद इसको चोटी बना दे। बहुत बढ़िया। चलिए इसको भी एक तरफ कर दे। अरे वाह, चलिए अब पूरा टॉय मैं ऐसे रखता हूँ हाथ में। चलिए अब ये चोटी में राइट हैंड साइड की तरफ मोड़ रहा हूँ, दोनों चोटियाँ। चलिए अब इसको मैं खोल रहा हूँ। देखिए अब नीचे वाला त्रिभुज पूरा का पूरा ऊपर जाएगा। ऐसे अच्छे से प्रेस करें इसको, याद रखना अच्छे से प्रेस। चलिए हो गया, ऐसे पकड़ लें। अब ये बीच वाला लाइन मैंने माउंटेन फोल्ड हो ऐसा पकड़ रखा है और इसको मैं यहाँ से, ये जो मेरा थंब है उस बॉटम से लगा रहा हूँ। देखिए ऐसे, फिर से देखिए यहाँ पे लगा दिया, ऊपर से प्रेस करें। बहुत सुंदर। अच्छे से प्रेस होने के बाद ये ऊपर वाला लाइन है उसको मैं फिर से बॉटम से लगा रहा हूँ। देखिए ऊपर से प्रेस किया, अरे वाह। चलिए इसको थोड़ा सा खोले और ये ऊपर कर दे, तो ये अच्छे से बॉटम से अब लग जाएगा, ठीक है। बहुत बढ़िया। चलिए ये है, इसको भी हम अच्छा कर देते हैं, अच्छा मिला दे, बहुत सुंदर। अब ये जो है ऊपर छोटा सा भाग दिखता है, इसको प्रेस करके अंदर डाल दे। चलिए अब पीछे की साइड हम ये चीज़ दोहराएंगे। इसको पकड़े, प्रेस करें और इसको खोल देते हैं। इसको अंदर डालें, अच्छे से प्रेस कीजिए और ये इसको हम पकड़ लेते हैं इसकी चोटी, ठीक है। ये बहुत सुंदर पैर बनेंगे। अरे वाह, बहुत बढ़िया। चलिए ये बाहर वाला थोड़ा सा हिस्सा है, इसको हम अंदर डाल देते हैं। चलिए खोला और अंदर डाल दिया, अच्छे से वापस आ जाए। चलिए अब यही चीज़ हमें दूसरी तरफ दोहरानी है, तो ये दोनों विंग से हम एक तरफ ले आते हैं। अब ये हिस्सा मैं खोल रहा हूँ वापस, फिर से वही चीज़ दोहराइए, त्रिभुज को ऊपर ले जाइए, अच्छे से प्रेस करें, ठीक है। चलिए इसको वापस खोलें। अब ये बीच वाला मैं माउंटेन बना रहा हूँ, देखिए ऐसे माउंटेन बना दे, इसको पकड़े और बॉटम से मिला दे और अच्छे से प्रेस कर दे, बस। चलिए ऐसे देखिए मिल गया, ऊपर से प्रेस करें, बहुत सुंदर।
आपका प्रेस बढ़िया होना है। अब ये जो है अच्छे से प्रेस होने के बाद ये नीचे वाला लाइन है, इसको पकड़ के मैं ऐसे मिला देता हूँ। देखिए अब इसको वापस खोले और अच्छे से अंदर दबा दे। अरे वाह, चलिए ये पैर का भाग है, इसको भी पकड़ लें, अच्छे से प्रेस करें। ठीक है, अब थोड़ा सा ये पैर के ऊपर का हिस्सा ऐसा दिखता है, इसको क्रीज करके अंदर डाल दे। चलिए खोले और अंदर डालें, वापस प्रेस करें। अब ये लास्ट टाइम हम करेंगे, इसको पकड़ो, ऊपर वाले लाइन से मिला दो, अच्छे से प्रेस कीजिए। ये त्रिभुज है, इसको खोलें, इसको अंदर डालें और अच्छे से प्रेस कर दीजिए। ये पैर वाला हिस्सा भी अच्छे से प्रेस करें। चलिए फिर ये पैर के ऊपर वाला हिस्सा थोड़ा सा दिखता है, इसको क्रीज करके अंदर डाल दें। बहुत बढ़िया, चलिए थोड़ा सा पकड़ के अंदर डालते हैं। अरे वाह, क्या बात है, बहुत सुंदर Dragon बन रहा है। चलिए अब ये जो है इसका पैर बना रहा हूँ, देखिए ऐसे, ठीक है, ये त्रिभुज जैसा दिखता है। इसको दोनों तरफ से प्रेस करें, थंब और अपनी तर्जनी से। चलिए दूसरा पैर हम बनाते हैं, इसको पकड़े, त्रिभुज बनाएं और अच्छे से दोनों तरफ से उंगली और थंब से प्रेस कीजिए। अब ये दोनों विंग्स हम राइट हैंड साइड पे लगा देते हैं। फिर से ये तीसरा पैर त्रिभुज बनाया, अच्छे से प्रेस करें उंगली और थंब से। वेरी गुड। चलिए अब लास्ट पैर है, इसको नीचे की ओर लाइए, त्रिभुज बनाइए और अपनी उंगली और थंब से प्रेस कर दीजिए। बहुत सुंदर पैर बन गए हैं, देखिए। चलिए अब ये जो हिस्सा है इसको मैं ऐसे प्रेस कर रहा हूँ, देखिए ऐसे ऊपर से खोलता हूँ और नीचे से प्रेस करके वैली फोल्ड बना देता हूँ, तो ये ऊपर जाएगा ये हिस्सा। अच्छे से प्रेस करें। चलिए फिर से अब ऊपर वाला आधा हिस्सा मैं नीचे फोल्ड करके बीच में वैली फोल्ड बना देता हूँ। अब फिर से यही चीज़ मैं दोहराता रहूँगा, तो ये उसकी बहुत सुंदर टेल बनेगी। ठीक है, बहुत बढ़िया। चलिए हो गया, इसको मैं इस तरह पलट देता हूँ। देखिए अब ये दोनों विंग्स है, इसको पकड़ के मैं पीछे लगा देता हूँ ऐसे, और अच्छे से प्रेस कर दीजिए। चलिए अब आगे वाला हिस्सा इसको मैं ऐसे बना रहा हूँ जैसे हमने टेल के लिए बनाया था। फिर से इसको प्रेस करें, अच्छा से खोले और उसका हेड बनाइए। चलिए ऊपर से प्रेस करें और ये दोनों तरफ से प्रेस करने के बाद ऊपर वाला जो हिस्सा है त्रिभुज आगे वाला, इसको और ऊपर पीछे लगा दे और इसको अच्छे से प्रेस कर दे। बस आपका Dragon तैयार हो गया है। बहुत बढ़िया। चलिए दूसरों को गिफ्ट करें और मेरी mehul India wonder channel देखते रहिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और भी चीज़ें बाकी है अभी।